देश के जाने माने उद्योगपति Ratan tata का छियासी साल की उम्र में निधन हो गया। मिली जानकारी के मुताबिक Ratan tata पिछले कई दिनों से मुंबई की Breach candy अस्पताल में एडमिट थे। इलाज के दौरान उनकी हालत खराब होने के बाद उन्हें आईसीयू में रखा गया था। उनकी तबीयत खराब होने की पुष्टि टाटा ग्रुप के हेडक्वार्टर बॉम्बे हाउस ने खुद की। आप सभी को बता दें, इससे पहले सोमवार को उनकी तबीयत खराब होने की खबर सामने आई थी, जिसके बाद Ratan tata ने खुद एक्स हैंडल पर यानी कि ट्विटर पर पोस्ट कर अफवाह न फैलाने की अपील की थी। उन्होंने कहा था कि वह रूटीन चेकअप के लिए आए हैं। आप सभी को बता दें, Ratan tata ईमानदारी, नैतिक नेतृत्व और परोपकार की एक मिसाल थे, जिन्होंने व्यापार उससे परे की दुनिया पर एक अमिट छाप छोड़ी है। वह हमारी यादों में हमेशा ऊंचे स्थान पर रहेंगे। जानकारी के लिए बता दें, देश के सबसे बड़े उद्योगपतियों में से एक Ratan tata 2012 तक टाटा ग्रुप के प्रमुख थे। उन्होंने करीब 22 साल के बाद 78 साल की उम्र में इस पद को छोड़ने का फैसला लिया था। उन्होंने अपनी अगुवाई में ग्रुप की सबसे बड़ी कंपनी टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज को इंफोसिस और विप्रो से आगे लेकर आए। खास बात यह है कि उन्होंने आम लोगों की कार का सपना पूरा करने के लिए टाटा नैनो भी लॉन्च किया, जिसकी कीमत केवल एक लाख रुपए थी। उन्होंने कई ग्लोबल कंपनियों को खरीदकर ग्रुप के पोर्टफोलियो को और भी मजबूत किया। Ratan tata जी का जन्म उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ और आज 2024 में लोगों को अलविदा कह गए। आप देख रहे हैं सबकी ताज़ा खबर। Ratan tata जी से जुड़ी सभी खबरें से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए एसपी अपडेट। Thank you.